Hello friends, this is Khayati Sethi. Welcome to your own YouTube channel SATGURU INSTITUTE. I hope you all fine. So friends, आज हम प्रोज सेक्शन का फिफ्थ लेसन करेंगे। इससे पहले हमने मेन कोर्स बुक के फोर चैप्टर्स, पोइट्री सेक्शन और इनके क्वेश्चन आंसर्स कंप्लीट कर लिए। जिन्होंने अभी तक चैप्टर्स और पोइम्स नहीं किए वो कर लीजिए। लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसके अलावा चैप्टर्स की इंग्लिश प्रोज सेक्शन नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है, पोएम्स की इंग्लिश पोइट्री सेक्शन नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है और क्वेश्चन आंसर्स की question answers of all chapter नाम से प्लेलिस्ट बनी हुई है। इन तीनों प्लेलिस्ट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So friends, आज हम discuss करेंगे मेन कोर्स बुक का fifth chapter SomeGlimpsesofAncientIndianThoughtandPractices, which is written by Dr. D.V. Jindal. So friends, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है। सो प्लीज़ आप इस वीडियो को एंड तक देखिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज की वीडियो। So friends, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, मैंने कुछ difficult words को highlight kiya hai और उनके meanings मैंने हिंदी में साथ में लिखे हैं ताकि आपको पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम आज का chapter SomeGlimpsesofAncientIndianThoughtandPractices. In a fight between the demons and the gods once the demons were having an upper hand. एक बार की बात है, शैतान और देवताओं के बीच में लड़ाई हो रही थी और इसी लड़ाई के दौरान शैतानों की स्थिति मजबूत थी जबकि देवताओं की स्थिति कमज़ोर थी, यानी कि शैतान देवताओं पर हावी हो रहे थे। In desperation and anxiety, the gods went to Lord Vishnu to find out as to how they could vanquish the demons. देवता बड़े ही निराशा और चिंता से भगवान विष्णु जी के पास जाते हैं और इस बात को मालूम करते हैं कि वे किस तरह से शैतानों को पराजित कर सकें, किस तरह से वह हरा सकें, यानी कि वो भगवान विष्णु जी की सलाह लेने जाते हैं कि वो किस तरह से शैतानों को हरा सकें। The Lord advised them to get a mighty sword, a thunderbolt, Vajrapat, prepared from the bones of some great sage. भगवान विष्णु जी देवताओं को एडवाइस देते हैं, सलाह देते हैं कि वो एक ऐसी तलवार प्राप्त करें, यानी कि वज्रपात प्राप्त करें जो कि महान ऋषि या महान संत की हड्डियों से बनी हो।
Accordingly, the gods approached the sage Dadichi, a great sant. भगवान विष्णु जी के कहे अनुसार उन्होंने साधु दधीचि से संपर्क किया, यानी कि देवता साधु दधीचि के पास गए। Dadichi took no time in laying down his life so that his bones could be made into an invincible weapon, Amoghastra. महान ऋषि दधीचि जी ने अपने जीवन का बलिदान देने में बिल्कुल भी समय नहीं गंवाया, बिल्कुल भी समय नष्ट नहीं किया, ताकि उनकी हड्डियों से अजय हथियार यानी कि अमोघ अस्त्र को बनाया जा सके। This victory of the good over evil, ये जीत बुराई पर अच्छाई की जीत थी, is the rarest of the rare examples of great renunciation and sacrifice. ये जीत महान त्याग और बलिदान की दुर्लभ मिसाल है, दुर्लभ उदाहरण है। दैट दिस कल्चर टीचेस, जो हमारा कल्चर है, जो हमारी संस्कृति है, हमें यही सिखाती है। So friends, अगर महान ऋषि दधीचि जी अपने जीवन का बलिदान ना देते तो बुराई की जीत होती और अच्छाई की हार होती। जो हमारी संस्कृति है हमें यही सिखाती है कि अगर हमें अच्छाई के लिए अपने जीवन का बलिदान भी देना पड़ जाए तो हम पीछे ना हटें। हमें अच्छाई के लिए अपने जीवन का बलिदान देने में बिल्कुल भी समय नष्ट नहीं करना चाहिए। Who can forget the supreme sacrifice of the young sons of Shri Guru Gobind Singh Ji? सिखों के दसवें गुरु श्री गुरु गोबिंद सिंह जी के छोटे साहिबजादों की सर्वोच्च बलिदान को कौन भूल सकता है? They chose to be bricked alive for the sake of their faith and the canons of justice and true liberty. Guru Gobind Singh ji के छोटे साहिबजादों ने आस्था, सिद्धांत, न्याय और सच्ची स्वतंत्रता के खातिर अपने आप को खुद को ईंटों में जिंदा चुनवा लिया था। Our philosophy and thought teach us to renounce, to sacrifice, to give away in charity in the real spirit of detachment. जो हमारे दर्शन हैं, हमारे विचार हैं, हमें क्या सिखाते हैं? हमारी फिलॉसफी, हमारे विचार हमें त्याग करना, बलिदान करना और त्याग की सच्ची भावना के साथ अपना सब कुछ दान करना सिखाती है। इदम न मम, this does not belong to me, is the real spirit behind the yajnas we are called upon to perform frequently in our homes. हम अपने घरों में यज्ञ आयोजित करते हैं और इसके पीछे हमारी यही भावना होती है कि ये मेरा नहीं है, यानी कि इदम नमम, this does not belong to me. Should corruption, greed and lust for easy money have any place in a country rich with such noble and lofty tradition? क्या भ्रष्टाचार, लालच और आसान तरीकों से पैसे कमाने की लालसाओं का स्थान ऐसे देश में होना चाहिए जो देश महान हो और बुलंद परंपराओं से समृद्ध हो। So friends, राइटर ने हमारे सामने ये क्वेश्चन पुट किया है कि हिंदुस्तान जैसा महान और बुलंद परंपराओं से समृद्ध देश में भ्रष्टाचार, लालच और लालसा का स्थान होना चाहिए। So friends, यहाँ पर हमारा फर्स्ट स्टेंजा कंप्लीट होता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लग रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का टेलीग्राम पर ऑफिशियल चैनल बना हुआ है SATGURU INSTITUTE के नाम से। इस चैनल पर आपको सभी चैप्टर्स के वीडियो के लिंक्स और सभी चैप्टर्स की पीडीएफ फाइल्स मिल जाएंगी, तो आप SATGURU INSTITUTE को टेलीग्राम पर ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा next stanza. The elder ones of this country, as per tradition, coming down from thousands of years to this day, consider it a divine and blessed duty to feed the birds flying in the sky, the animals moving about on this earth, and the insect living in small holes inside the earth. इस देश के बुजुर्ग हजारों सालों से आज तक चली आ रही परंपरा के अनुसार ये मानते हैं कि आकाश में उड़ने वाले पक्षियों को खिलाना, धरती पर घूमने वाले जानवरों को खिलाना और धरती के अंदर छोटे-छोटे छेदों में रह रहे कीड़े मकोड़ों को खिलाना एक ईश्वरीय और धन्य कर्तव्य है। This noble tradition is an ocular proof of the fact that the people of this country believe in the unity of life anywhere and everywhere. ये कुलीन परंपरा इस तथ्य का नेत्र प्रमाण है कि इस देश के लोग किसी भी स्थान और हर जगह जीवन की एकता में विश्वास रखते हैं, जीवन की एकता में बिलीव करते हैं। Vasudhaiva Kutumbakam, the entire universe is one family, is the basic thought that works here and in the various such ceremonies like the tradition of langar in the holy temples and gurdwaras, and the message of the holy gurus contained in the directive, eat only after you have shared your meal with others, वंड छको। वसुधैव कुटुंबकम यानी कि ये संपूर्ण ब्रह्मांड एक परिवार है, ये एक मूल विचार है जो कि यहाँ पर और विभिन्न तरह के समारोह में भी काम करता है। इसके अलावा पवित्र मंदिर और गुरुद्वारों में भी लंगर की परंपरा में काम करता है। और इसी परंपरा को लेकर पवित्र गुरु जी ने अपने आदेश में ये संदेश दिया है कि अपना भोजन दूसरों के साथ साझा करने के बाद ही कीजिए, यानी कि वंड छको। This idea of distribution applies not to food only, it extends well up to the entire resources and funds that are available to man. Distribution यानी कि वितरण करने का ये विचार सिर्फ भोजन पर ही लागू नहीं होता है, ये उन सभी संसाधन और धन पर भी लागू होता है जो मनुष्य को प्राप्त हैं या जो मनुष्य को उपलब्ध हैं। Do we still need to be taught to love the entire mankind as our kith and kin and respect the sanctity of life through total non-violence? So friends, writer ने हमसे ये क्वेश्चन पूछा है कि क्या अभी भी पूरे मानव जाति को मित्र और रिश्तेदार की तरह प्यार करना सिखाया जाना चाहिए, और क्या नॉन वायलेंस यानी कि अहिंसा के माध्यम से, अहिंसा के होने के बावजूद भी लोग अपनी जीवन की पवित्रता को आदर करें। So friends, यहाँ पर हमारा सेकंड स्टेंजा कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का इंस्टाग्राम पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है, आप SATGURU INSTITUTE को इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा third stanza. Once, the story goes, King Janak of Maithil called a meeting of the scholars to discuss some ticklish issue based on high philosophic thought. So friends, यहाँ पर जो राइटर हैं वो हमें एक कहानी सुनाते हैं कि एक बार की बात है, मैथिल के राजा जनक ने एक विद्वानों की बैठक बुलाई थी और ये बैठक उन्होंने कठिन मुद्दा, कठिन समस्या पर चर्चा करने के लिए बुलाई थी। जो कठिन मुद्दा था वो उच्च दार्शनिक विचार पर आधारित था। So friends, आज का वर्तमान बिहार को पहले मैथिल के नाम से जानते थे। A well-known sage named Ashtavakra was also invited to this meeting. इस बैठक में अष्टावक्र जैसे महान ऋषि को भी आमंत्रित किया गया था। So friends, उनका नाम अष्टावक्र इसीलिए पड़ा क्योंकि उनके जो शारीरिक ढांचा था वो टेढ़ा मेढ़ा था, उनके अंग टेढ़े थे, इसीलिए उन्हें सभी अष्टावक्र नाम से जानते थे।
As Ashtavakra entered the portals of the palace hall and woke up the passage, some scholars already present there burst into a derisive laughter. जैसे ही अष्टावक्र ऋषि ने महल के हॉल के द्वार प्रवेश किए और दरबार में पहुँचे, वहाँ पर पहले से ही कुछ स्कॉलर्स मौजूद थे, कुछ विद्वान मौजूद थे और वहाँ पर सभी मौजूद विद्वान अष्टावक्र को देखकर उनकी अपमानजनक हँसी उड़ाने लगे। How could such a deformed and misshapen person discuss high philosophy, they felt. वहाँ पर मौजूद सभी विद्वानों ने यह महसूस किया कि कैसे एक विकृत और क्रूप व्यक्ति उच्च दार्शनिक की चर्चा कर सकता है, हाई फिलोसफी को discuss कर सकता है। Ashtavakra thundered back to the king. Ashtavakra उल्टा किंग पर ही गुस्सा हुए। उन्होंने गरजती आवाज़ में राजन से कहा, ओ किंग, हे राजन, I feel ashamed of being invited to this assembly of skinners, a person who deal in animal skins. उन्होंने गरजती आवाज़ से राजन से कहा, हे राजन, चर्मकार यानी कि स्किनर्स की इस असेंबली में, इस सभा में मुझे आमंत्रित किए जाने में बहुत ज़्यादा शर्म आई है। So friends, स्किनर्स क्या होता है? जो व्यक्ति जानवरों की खाल का सौदा करते हैं उसे हम कहते हैं स्किनर्स, चर्मकार। It is only a skinner who measures intelligence or status of a person from his skin or physical looks or the color and shape of his skin or body. Ashtavakra ऋषि आगे राजन से कहते हैं कि हे राजन, केवल स्किनर ही ऐसा व्यक्ति है जो व्यक्ति की शारीरिक रूप, रंग, आकार और उसके शेप से लोगों की बुद्धि और स्थिति को मापता है। This put the entire assembly to shame and brought them to their knees to beg pardon of this great sant. ये बात सुनकर सभी विद्वान बहुत ज़्यादा शर्मिंदा हुए, उन्हें बहुत ज़्यादा शर्म आई और महान ऋषि अष्टावक्र से माफ़ी मांगने के लिए वह सभी घुटनों के बल आ गिरे। कलर ऑफ the skin और shape of the body has never been a measure of intelligence or status in this country. इस देश में कभी भी व्यक्ति की स्किन का रंग, व्यक्ति के शरीर की बनावट, व्यक्ति की बुद्धिमत्ता और उसके स्टेटस का मानदंड नहीं रहा है। So friends, इस कहानी के द्वारा जो राइटर हैं हमें यही समझाना चाहते हैं कि हमें कभी भी किसी भी व्यक्ति की बुद्धि और उसके स्टेटस को उसके फिजिकल लुक, कलर और शेप से नहीं मापना चाहिए। Lord Rama's eating of the tasted berries from a Bhil woman, a Shudra woman who used to sprinkle water On the earth with the help of a leather bag is a sufficient proof of the fact that there was never any discrimination on the basis of caste, creed or profession of a person in ancient Indian. भगवान श्री रामचंद्र जी ने एक भीलनी स्त्री, शूद्र स्त्री के चखे हुए बेरों का भोजन किया था और ये इस तथ्य का पर्याप्त प्रमाण है कि प्राचीन भारत में कभी भी किसी भी व्यक्ति के साथ कास्ट, क्रीड और प्रोफेशन को लेकर भेदभाव नहीं होता था। भील वुमेन यानी कि एक ऐसी शूद्र स्त्री जो लेदर बैग यानी कि चमड़े के थैले द्वारा धरती पर पानी का छिड़काव करती थी। One is here also reminded of what the enlightened sage Swami Vivekananda said to a lady in America who laughed at his simple dress. यहाँ पर राइटर ने एक और बात याद दिलाई है कि प्रबुद्ध ऋषि स्वामी विवेकानंद जी ने अमेरिका में एक महिला से कहा था, वो महिला जो उनके पोशाक, उनकी ड्रेस पर हंसी थी क्योंकि उन्होंने बहुत ही साधारण पोशाक पहने हुए थे। तो स्वामी विवेकानंद जी ने उस लेडी से क्या कहा था? उन्होंने कहा था, madam, in your country it is the tailor who makes a man, in my country it is the intrinsic worth and character of a person that make him or her great. Swami Vivekananda ji ने उस लेडी से कहा था कि मैम, आपके देश में एक दर्जी, एक टेलर एक व्यक्ति को बनाता है, पर मेरे देश में व्यक्ति के आंतरिक मूल्य और उसके चरित्र उसको महान बनाता है। Isn't it unwise to support textually or otherwise any talk of such discrimination on such frivolous basis today? क्या ये समर्थन करने के लिए, क्या इस चीज़ का सहयोग करने के लिए मूर्खता नहीं है? मौन और अन्यथा यानी कि शांति या अन्यथा, आज इस तरह के तुच्छ आधारों पर, आज इस तरह की तुच्छ चीज़ों के आधार पर भेदभाव की कोई बात करता है? So friends, यहाँ पर हमारा थर्ड स्टेंजा कंप्लीट होता है। तो चलिए देखते हैं next stanza. The history of this great land is full of examples where no auspicious function was considered to be held properly without the participation of women. So friends, यहाँ पर जो राइटर है वो ये कहना चाहते हैं कि इस महान भूमि के इतिहास में आपको ऐसे कई सारे उदाहरण मिल जाएंगे जहाँ पर अगर किसी भी शुभ कार्य में स्त्री शामिल नहीं है तो उस कार्य को ठीक तरह से आयोजित नहीं माना जाता था।
So much so that if no woman could somehow make it to the function, a statue of the woman was created to mark her auspicious presence. इतना ही नहीं, अगर स्त्री किसी न किसी कारण शुभ कार्य में शामिल होने में असमर्थ होती या वो शुभ कार्य में शामिल ना हो पाती तो उसकी शुभ उपस्थिति के प्रतीक में उसकी एक प्रतिमा का निर्माण किया जाता था, उसकी मूर्ति को बनाया जाता था। This only proves that a woman in this great land was never looked upon as an object of lust or sex. She was always considered a Devi, Kanjak, the mother of mankind, the Ardhangini, the inseparable but equal wheel of the Rath of life. ये जो उदाहरणें हैं केवल यही साबित करती हैं कि इस महान भूमि में एक महिला को सिर्फ लस्ट और सेक्स की वस्तु ही नहीं माना जाता, उसे देवी, कंजक, मानव जाति की माता, अर्धांगिनी और जीवन के रथ की अविभाज्य लेकिन समान पहिया माना जाता है। इससे हमें ये पता लगता है कि इस महान भूमि में स्त्रियों की बहुत ज़्यादा पहले पूजा की जाती थी, उनका बहुत ज़्यादा आदर सम्मान हुआ करता था। उनकी उपस्थिति के बिना किसी भी शुभ कार्य को अच्छी तरह से आयोजित नहीं माना जाता था। So friends, यहाँ पर जो हमारा स्टैंजा है वो कंप्लीट होता है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का ऑफिशियल फेसबुक पेज बना हुआ है। आप SATGURU INSTITUTE के फेसबुक पेज को फॉलो, लाइक और शेयर कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं हमारा next stanza. This fitly explains Chhatrapati Shivaji's bowing his head before a woman and respectfully restoring her dignity as a mother when some misguided soldiers of his victorious army presented her to Shivaji as gift. जब विजयी सैनिक के कुछ गुमराह सैनिक शिवाजी के सामने एक महिला को प्रस्तुत करते हैं, शिवाजी को एक उपहार में भेंट करते हैं, तब शिवाजी उस महिला के सामने बड़े सम्मान से अपना सिर झुकाते हैं और एक माँ के रूप में उसकी गरिमा को पूर्ण स्थापित करते हैं, उसके गौरव को पूर्ण स्थापित करते हैं। This too explains that the great wars in both the sacred epics, the Ramayana and the Mahabharata, were fought for defending and upholding the honor of this Matrashakti, the powerful motherhood.
ये भी बताते हैं कि दोनों पवित्र महाकाव्यों रामायण और महाभारत में महान युद्ध, मातृशक्ति और पावरफुल मदरहुड के सम्मान को बचाने और उन्हें बनाए रखने के लिए लड़े गए थे। Does this not put those to shame who think of resorting to female foeticide? क्या ये उन लोगों को शर्मिंदा नहीं करता है जो कन्या भ्रूण हत्या का सहारा लेते हैं और denying the female sex their rightful place in the affairs of the world, और दुनिया के मामलों में महिला को उसका सही स्थान देने में वंचित करते हैं, उन्हें सही जगह देने से वंचित करते हैं। So friends, यहाँ पर हमारा लेसन नंबर फाइव कंप्लीट होता है। इस लेसन में हमने प्राचीन भारत में कौन सी प्रथाएं प्रचलित थी, क्या विचार थे लोगों के, इस बारे में हमने पढ़ा है। इसके अलावा SATGURU INSTITUTE यूट्यूब चैनल का ट्विटर पर ऑफिशियल अकाउंट बना हुआ है, आप SATGURU INSTITUTE को ट्विटर पर फॉलो कर सकते हैं। So friends, नेक्स्ट video में हम इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। इसके अलावा अगर आपको कोई डाउट या क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन, इंस्टाग्राम और फेसबुक किसी पर भी पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए। Thanks for watching this video. Keep watching SATGURU INSTITUTE.